असलाम लेक्म वीवर्स, वेलकम टू HTML CSS Layout को, और से आची वीडियो का दनार हम जो हमरी लोगो है, इसको क्लिकेबल बनाएंगे, अच्छा यहां पर सबसे पहले हम लोगो क्लिकेबल बनाएंगे, क्योंकि बहुत सारे लोगों पर क्लिक करते हैं, बल्कि लोगों पर क्लिक कर पर करेंगे, तो सबसे पहले हम उपर आजाते हैं, और यहां पर लोगों अपडेट है, उस इमिज से पीछे हम यहां पर एड करते हैं, एंकर टैको, ए जानी, एच रेफरेंस एंड इकल टू हम एड कर देंगे, इंडेक्स डाट एच्टीमल, और मैं इस एंगल बैक्ट को काम नहीं करेगा, तो यहां से यहां तक मैंने कापी किया, और मैं यहां पर एड कर लिया, सेफ कर लिया, इंडेक्स में हमारा हो गया, फिर हमने एड कर लिया, दूसरे जी हमारे पास जो है, बाउट में कर लिया, फिर हमारे ने कर लिया, जी हमारे पास जो तीसरा पेज है यानि कि हमारे पस सर्विसेस का जो पेज है, हमारे भी मैंने अड़ कर लिया, सेफ कर लिया, एंड यहां पर आप जाके, मैं इसको रिल्योड करता हूँ, तो यहां पर क्या हो गया, अच्छे जी, हमारे पस क्या प्रब्लम होई है, सूर्स अच्छे यहां पर यहां पर यह देखें, डबल कोर्स हमने बंद नहीं किये, तो यह देखें, तमाम पेजिस में मसला हो गया, तो यह देखें, एक प्रब्लम से पूरी आपकी जो नकिश्टी है, वो डूप सकती है, तो वो आपको फिर फाइंड करना भी थोड़ो सा अगर आप कोई मैन्यो नहीं बनाएंगे, तो वो तमाम पेजिस में आपने अड़ करना होगा, इसी तरह आपको यह फूटर अगर तबदील करें, यहां पर कोई चीज तबदील करें, तो वो आपको तमाम में तबदील करने होगी, तो यह प्राब्लम है HTML और CSS की, तो जब हम PHP में जाएंगे, तो उसके अंदर बहुत ही आसान होगा, यह काम करना और आपको सिर्फ डिफाइन करना होगा, और यह अप्लाई हो जाएगा, तो इसलिए यह लेकिन यह बेसिक जब तक आपको नहीं आएगा, आप आगे नहीं बढ़ सकते, तो इस वीडियो के अंदर स तक आपको एलावस